कि देवेंद्र बदर्स काम को यहाँ पर मार्च 2013 को बैलेंशिट दी हुई इसमें आपर केपिटल है प्रोफिट एन लोस अकाउंट दियावा है केपिटल रिजर्व शॉर्ट टर्म लॉन ट्रेट क्रेडिटर्स तेके बिल्डिंग है प्लांट है मोटरकार इस्टो के डेट अब इसकी इनफोर्मेशन हम पढ़ते हैं आपर है तर्टी फर्स्ट अप मार्च 2013 2013 को जो इनका यह रेंड हुआ है उसके साथ हमको पांस साल के प्रोफिट यहां पर दे रखे हैं तो तिके फाइब यह प्रोफिट गिवन इंडिक्वेशन फॉर्टी तो फाफंड्रेट फिटी फाइब तॉजन और फिटी ताउजन और फॉटी सेवन फाइब द तो जिए पशले पांस साल की प्रोफिट हमारे पास ने हमारे पास है तीकomas चो बिलकुल लेटेष्ट यह वह हैं 2021-3 यह हमारा बिल्कुल संब्सिंट को उसके पहले कि चार साल के प्रोफिट हमको और दे रखेंग अब यह जो पांत साल के प्रोफिट हमको दिये हुए इन प्रोफिट में कुछ इंकम इसी थी जो नौन रेकरिंग नेचर की थी नौन रेकरिंग का मत्त होता है एसी इंकम या ऐसे expenses जो बार-बार नहीं होते हैं को जो बार-बार नहीं होते हैं तो आप सब ध्म्स एक लाइन में पढ़ आउन देखना है Divine देवेंद्र ब्रदर्स ने अपने पांस साल के प्रॉफिट का केलकुलेशन किया तो उन पांस साल के प्रॉफिट में इन्हों ने एक नॉन रेकरिंग नेचर की इंकम को शामिल किया हुआ था और वह इंकम थी पांच हजार रुपे देखिए ध्यान से जीरो साथ जार पांस सो रुपिया जीरो और दस हजार रुपे मतलब इन पांचों एयर के प्रॉफिट में ये इंकम शामिले तो अगर हम बात करें कि 42,500 ये 42,500 रुपे का जो प्रॉफिट है इसमें कितनी इंकम शामिले पांच जार रुपे की पांसो कितनी इंकम शामिले जीरो में 45,000 में 70,500 फिप्य तावजन मइं इंकम शामिले की और उसको मैं कौन से इपर इसको यहां पर आप चार सकता हूं व्भी हमँया पर समझेंगे अब यह जो इंकम है जिसको इन्होंने अभी क्या बाला नॉन रेक्रिंग मतलब कभी-कभी होने वाली इंकम यह इंकम फ्यूचर में अब रेगुलर होने वाली किता रुपया दस हजार रुपय यह रेगुलर होगी तो पहला एडिस्ट में को यहां पर इस इंकम करना है जो कि मैं भी आपको समझाने वाला हूं आगे मार्च दोहजार को इन्होंने क्या किया बीलडिंग है प्लांट और मशीन का वेलुशन कीया है कि तो ब्ल्डिंग का वेलेशन होता है दोपचास पर प्लांट और मशीन का तो इसका क्या करना होता है हमको यहां पर गुडविल की केलकुलेशन में तो एडिशनल डेप्रेशेशन केपिटल इंप्लोईट में यहां पर ही काम आने वाला है देखते हैं डेप्रेशेशन की देरेखी रेट आपको 10% की उसके बाद लास्ट में आपको एक प्रॉइंट दे रखा है कि कमपनी ने जो प्रोफिट कमाये था करंटेर का उसमें से कमपनी ने जो गुड़ सेल किया है मार्केट में तो ट्वंटी फाइफ अंड्रेट के डेटर्स कमपनी के बेड होने वाले हैं बेड़ डेट्स बनने दूबने वाले हैं और उसके बाद भी कमपनी आप देवेंद्र जो हैं ब्रदर्स हैं वह फाइब परसेंट की रेट से प्रोवीजन फॉर डाउटफुल डेप्ट बनाना चाहते हैं ठीक है और लास्ट में आपको दे रखा कि 8% की रेट से पांस साल की एनुटी वेल्यू आपको दे रखिए यह फाइनल केलकुलेशन ने लास्ट में काम आएगी तो सबसे पहले करना क्या है उन्होंने जैसे बोला कि गुड्विल का आपको केलकुलेशन करना है ओन दे बै करना है सुपर पॉफिट के एलकुलेट करने के लिए हमको सबसे पहले फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट का केलकुलेशन करना होता है तो अब मैं वह स्टेप आपके सामने आप पर रख रहा हूं स्टेप नंबर वन स्टेप नंबर वन होती है क्वेशन की अंदर जो फॉर येर फाइव येर के प्रॉफिट हमको दिये हुए होते हैं तो सबसे पहले हमको ये चेक करना होता है कि क्या कोई एबनॉर्मल नेचर का एक्सपेंडिचर एबनॉर्मल नेचर की इंकम हमारे इन पांस साल के प्रॉफिट में शामिल है ठीक है ये हमको चेक करना होता है तो देखिए हम इस्टार करते हैं इसको सबसे पहले हमने क्या किया पांस साल के प्रॉफिट को लिया है ठीक है दो जार नो दस किसे देखिए है हमको पांस साल के प्रॉफिट यह पर लेने तो आठ नो नो दर्स दस ग्यारा ग्यारा बारा बारा तेरा यह इस तरह से आपको प्रॉफिट यह पर लिखने है यह यह तुटावजन एट नाए फस्ट टियर एट नाइन फिर फिर नाइन टेन फिर 11 फिर एलेवन ट्वैल उसके बाद ट्वैल थाटें पांस साल के प्रॉफिट को एडजेस्ट करते हैं तो जब हमने इसको एडजेस्ट करना है तो सबसे पहले चेCK करें आप लोग क्या को акos नेचर की इंकम या एबनॉर्मल नेचर का एकस्पेंडिचर हमको दे रखा हैं तो एक इंकम ऐसी थी जो नौन रेक्रिंग नेचर की थी मतलब नौन रेक्रिंग का मतलब जो कभी-कभी होती है रेगुलर नहीं हो रही है कभी-कभी हो रही है और अलग-अलग का माउंट के लोकर हो रही है तो इसमें क्या करना आपको उन पांच साल में आपको फिट से जाना है उन पांच साल के प्रोफिट को आपको सही करना है सही का मतलब यह होता है जो इंकम आपने उसमें आपर शामिल कर ली थी नॉन रेकरिंग नेचर की थी तो उस इंकम का एफ इसमें को दे रखा है पांत साल की इंकम जो नौण रेकर्ण नेचर की थी है तो सबसे पहले तो जिस समझे इंख इनोंने शामिल की थी उस समस्का नेचर किया है ध्यान से सुनी को उसका नेचर क्या है नौण रेकरिंग मतब यह एक regular income नहीं है ठीक है और गुडविल की calculation में वो income और वही expenditure आते हैं जो normal nature के होते हैं जो regular होते हैं चुकि यह इन पांस सालों में non recurring income के nature की है इसलिए इसकौम क्या करेंगे हम इस income को उस year के profit में से minus करें जिसमें शामिल है तो दो हजार आठ नो का जो प्रोफिट है 42 500 उसमें यह पांच हजार की income शामिल थी इसलिए आप देखिए यह हमने हांसे इसको minus कर दिया पहला special point दो हजार नो दस्क में यह income जे रेखिए आपको जीरो देखिए जीरो शुनी इसलिए हमने इसका यहां पर कुछ भी नहीं किया दो हजार दस ग्यारा टैन एलेवन में सेवन्टी फाइफ हंड्रेट की इंकम थी इसको हमने वहां से इसको लेस कर दिया 11 12 के अंदर यह इंकम थी जीरो तो हमने इसके हाँ पर कुछ भी नहीं किया और दो हजार बारा तेरह में यह जो इंकम थी अभी भी कौन सी इंकम में नौन रेक्रिंग कि इसको हमने क्या यहां से लेस कर दिया देखिये लेस करने का मत 빼b bisa कर दिया मैं फिर से आपको बतारा ही जब आप गुडविल का वेलुशन करते हो तब अगर आपके प्रोफिट में कोई एबनोर्मल नेचर की इंकम एबनोर्मल नेचर का एक्सपेंडिचर नोन रेकरिंग नेचर की इंकम नोन रेकरिंग नेचर का एक्सपेंडिचर अगर आपके किसी प्रोफिट में शामिल है तो उसको व एद्जस्ट्रांट वर्स्टमाइन है देखिए मैं अदर यदि कोई करिंट होती है है ऐसे कवैंट होती है है मैं और उस करड़ा सेट की वेल्यू में अगर कोई इंक्रीज या कोई डिक्रीज होती है Monica देखिए मैंने तो बैलेंशीट के अंदर जो करन्ट असेट है जैसे हमको यहां पर इस टॉक डेटर्स यहां पर कभी कुछ होता नहीं यह तो इस टॉक और डेटर्स यहां पर हमारी करन्ट असेट है चालू समपत्य है तो बैलेंशीट के अंदर जो करन्ट असेट होती है गुडविल का वेल्यूशन करने के समय यदि उन करन्ट असेट की वेल्यू में कोई फ्लक्ट्वेशन हुआ कोई इंक्रीज कोई डिक्रीज हुआ तो उसका समायोजन हमको करन्ट असेट कि मैंसे भी करना पड़ता है और जो करन्ट येर का प्रोफिट है उसक्रांट के प्रोफिट में उसक्रांट असेट में होने वाले फ्लक्ट्वेशन को एड्जेस्ट करना पड़ेगा तो वह समयोजन मैं आपको यहां पर करके बता रहा हूं सबसे पहले आप चेक करिए ड पंद्रह हजार रुपए के इन पंद्रह हजार रुपए में से क्या हुआ एक लाइन देखिए इस एस्टिमेटेट देट रुपीस टुन्टी फाइव फंड़ेट ऑफ बुक डेप्ट वुडबी बेड मतब पच्चीस सो रुपए के डेटर्स डूप गए डेटर्स डूबने का मतब डूब ट्रेग का मतब अस्त हमारी कम होगये का तो सबसे पहले तो क्या करना आपको यहां पर धिकरण्टेयके प्रोफिट में से हमने क्या किया कर अंच प्रोफिट 2021 तेरा जिस ऐर कि हमको बैलेंच चिर देरक की है के नाम से ठीक है आला समझ में क्योंकि या करन्ट एसे रिलेटेट ट्रांजेक्शन है तो करन्ट एसे रिलेटेट कुछ भी अगर होता है तो वह करन्टीर के प्रोफिट में इसे एडलेस होगा क्योंकि 25 रुपे के हमारे डेटर्स डूप गए हैं इससे हमारी करन्ट सेट कम हो गई तो पंद्रह अजार में से 25 रुपे हमारे डूप गए ठीक है अब कितने डेटर्स बचे बैलेंशित में 12,500 रुपे के अब फिर से एक इनिफ्रमेशन हम को दे रखी यहां पर की डेटर्स की उपर पांच परसेंट की रेट से प्रोविजन बनाना जरूरी है और आप सभी जानते हो प्रोविजन कहां से बनता है प्रोविजन फ होगा देखिए 625 रुपिया कैसे आया देखिए ध्यान से 15,000 के हमारे डेटर्स थे इसमें से 25,000 के डेटर्स बेड़ हो गए तो 12,500 के डेटर्स आज भी हमारे बच्चे हो गए हैं और इन डेटर्स की उपर जिसा बोला गया है कि पांच परसेंट की रेट से प्रोविजन बनाना है तो वह जो प्रोविजन हो कित्ते हैं आएगा 625 का और यह प्रोविजन हम करनने का यहां को यह हमारा सेिकन नंबर का सपेशिल भोइन था कि कुरंट अच्चेट की वेलिय में अगर कोई इंक्रीज कोई होता है तो उसका समयोजन करन टेर के प्रोफिट में से ही होगा स्ट्यप नंबर में ठीक है तो हमने क्या किया है हमने सबसे पहले पांस साल के प्रोफिट लिए फासाल के फिलोफिट में अब है नोन रहे पर एडायμεर्टीर के उसके बहाद के प्रोफिट में से हमने यहां पर करण। कि उस प्रिवर्पंड असेट भी पॉरच सेवन के हो यह सिंपल ऋओड़ान के बाद सेहलिट कर लिए स्चिर्प नंबर वन अब हमको सिंपल कोर तो सिंपल करते हैं वीति का इसम्ध में होकर रहे तो बढ़ रहे हैं से तालीस पांसों के बास से तीस पांसों कम होगे मतलब हम यहां पर वेटेड एवरेज नहीं कर सकते हमें सिंपल एवरेज करना होगा कि सिंपल एवरेज कैसे करते हैं सिंपल तरीके से पास साल की प्रोफिट का टोटल किया और उसको पास से डिवाइड किया तो हमको हमारा सेकेंड नंबर का जो इस्टेप है सिंपल एवरेज प्रोफिट मिलता है एक तालीस हजार तीन सो पिचेतर रुपे फॉर्टी वन 375 इ नंबर 3 फ्यूचरमेंटेनेबल प्रोफिट तो फ्यूचरमेंटेनेबल प्रोफिट में क्या करते हम की अगर कोई इंकम बनने कि संभावना है फ्यूचर में एक इंकम थी जो नॉन रेकरिंग नेचर की थी मतब एक तरह से कभी कभी होने वाली तो उसका एड़ेस्टमेंट हमने कर दिया स्टेप नंबर वन के अंतर अब बाद में बोलते हैं कि भविश्य में इसी आशा की जाती ही इडिज एक्सपेक्टेड की फ्यूचर में यह इंक बोल रहे कि यह इंकम अब इनकी रेगुलर होने वाली फ्यूचर में तो अभी तक रेगुलर थी क्या नहीं फ्यूचर में एक इंकम बढ़ गई तो उसको हमें क्या करना है फ्यूचर मेंटेनेबल प्रोफिट की केलकुलेशन के टाइम पर हमें उसको स्टेप नंबर थर् इन फ्यूचर एक इसी इंकम जो भविश्य में आपको होने वाली और रेगुलर नोन रेकरिंग नहीं बोलना रेगुलर रेकरिंग बार-बार होगी मतलब नॉर्मल तो अभी तक इंकम हो रही थी क्या नहीं अब होगी क्या हां होगी इसलिए इसको यहां पर एट किया आय पर इड़िस करते हैं उसके लिए को क्यिक्सिन में पहले चेक करना होगा की बिल्डिंग की वेल्यू पहले किति थी और आज कितनी देकर ध्यान से बिल्डिंग की वेल्यू पहले दोवलार देसे जाब रुपए ती आज हो गईव दोपचास तो बिल्डिंग की वेलू कितने से बढ़ी टू फिप्टी माइनस टू लेक टेन थाउजन कितना हो गया चाहिए से जार कि एसेट की वेली बढ़ गई इंक्रीज तेखे यह सेट की वेली अमर किया हो गई इंक्रीज हो गई उसके बाद एक और देखना आपको यहां पर मशीन मशीन हमारी है वन फिप्टी पुरानी और आज इसकी कित्ती वेली है टू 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 लेक टूंटी फाइब ताउजन की वेली हो गई पहले कित्ती थी पन फिप्टी ठीक है तो कित्ते से वेली बढ़ी कि 75 इंक्रीज अब अगर बढ़ेगी तो फ्यूचर में किया होगा डेपरिशन भड़ेगा तो फूर्टी थाउजन का कितना परसेंट लेना आपको टैन परसेंट और सेवन्टी फाइब का टैन परसेंट यह डेप्रिशिशन फ्यूचर में ज्यादा लगने वाला वाला है अभी तक दो दस की ओपर डेप्रिशिशन लग रहा था टू टैन की ऊपर एड़ एट टैन परसेंट लेकिन अब फ्यूचर में तू लेक फिप्टी थाउजन की ऊपर डेप्रिशिशन लगाया जाएगा मतलब 40,000 की ऊपर डेप्रिशिशन बढ़ने वाला है कितना चार जार इसी प्रकार मशीन का भी कि हमने तो कुल मिला करके 11,500 रुपे का डेप्रिशिशन हमारा बढ़ने वाला इसको हम बोलते हैं यहां पर एडिशनल डेप्रिशिशन तो फिप्टी वन-375 में से हमने क्या एक्या को मायनस किया तो हमारा जो फ्युचर मेंटेने बढ़ प्रोफिटे वो आता है थर्टी नाइन एड- वा हमारी यहां पर हमने पहला पॉफेट यहां पर केलकुलेट कर लिया है अब हमको चाहिए नार्मल प्रोफिटे तो अमस ज को चाहिए नोर्मल ली प्रोफि दोनों को मार्केट पी लेना है मोटर कार बुक वेलिव पर इस्टोक बुक वेलिव पर डेटर बिल्कुल लेटेस्ट लेने हैं तो यह कैसे आएंगे बताता हूं मैं आपको 15,000 के डेटर थे कि डेटर्स आज की लेने हैं पंद्रह जार के डेटर्स थे इसमें से पच्छी सो के डूब गए कितने बचे बाराजार पांसो इसमें से हमने 625 रुपे का क्या बनाया प्रोवीजन और प्रोवीजन फो डाउटफुल डेप जो होते हैं वो डेटर्स की वेलू में से माइनस ह कर आते हैं तो हमारे नेट डेटर्स कितने हैं तो बाराजार पांसो माइनस 625 जबाब करोगे तो आएगा ग्याराजार आठसो पिचेतर रुपिया देखिए यहां पर डबल वन एट सेवन पाई ठीक है डेटर्स केश केश में लोचेंज तो हमारी असेट आती 559 375 उसमें इसने क्या मायनस के हमने आपालाइबिटी अब लाइबिटी में ध्यान अथना लोंग टर्म लाइबिटी प्लस करेंट लाइबिटी कैपिटल पीडूर्श कुछ भी नियाता है तो शोटर्म लोन एण ट्रेट क्रेड़िटर्स यह दो लाइबिटी आपको लेएँ यह दोरु लाइबिती हम ने माइनस की तो हमारी जो केपिटल एंपलोइट है वह आती है फौर फौर्टीनाइन 375 आप यूट से चैंपलेशन है जो मैं आपको बता रहा हूं वह स्जीन केपिटल एंपलोइट फौरटीनाइन 375 हमने यहाँ पर क्यलकुलेट की है क्लोजिंग केपिल एंपलोई हमने आपर 449 375 केलकुलेट की अब इसमें से हमें करन्टियर प्रोफिट का कि 50 परसेंट माइनस करना होता है तो हमारी एवरेज केपिटल एंपलोईट आती है यहां पर एक छोटा सा एक अजम्शन है जो आपको समझना है देखिए करेंटेयर का प्रोफिट करते हो तो 50 परसेंट किसका करें क्योंकि देखिए करन्टेयर के अगरम बात करें तो टेबल देखिए टेबल में 47500 भी है जो करेंटरी का प्रफिट दरेका बिफोर एड्जेस्मेंट और चौती से जार तीन सो पिचेत्ता रुपया भी है इसमें से हमने आपन नौन रेकरिंग इंकम और वह करन्ट असेट में होने वाली कमी को भी एड्जेस्ट करें लिया तो आपको यहां पर एक पॉइंट ध्या एड्जेस्मेंट करना है बस मतब करन्ट असेट में जो कमी होगी उसको माइनस करना है तो इस्पेशल पॉइंट है ध्यान से समझ लेना तो सेताले जार पांसु का प्रोफिट हमको क्वेशन में गिवन था इसमें से हमने एक तो डेटर्स दैनक्तिया नोन रेकरिंग इंक रुपे का 25 और एक प्रोविजन फॉर बेडर्स छेसो पच्चीस रुपे का उसे तले जार पांसो माइनस पच्चीसो माइनस छेसो पच्चीस कि कितना आता है 44 375 इसका आपको लेना है पचास परसेंट है ठीक है जब आव इसका करते हो पचास परसेंट तो आपका प्रॉपेट आएगा वावीस एक तो सत्यासी पॉइंट पांच मतलब दबल टू वन एट एट इस्पेशल प्रोजन मैंने बोला ध्यान अटना इसमें आपर केल्कुलेशन के टाइम पर आपको यह थी ज्यान अटनी है जब आप 50 परसेंट ऑफ करेंटेर प्रॉफिट करते हो क्लोजिंग केपिटल इंप्लोईट में से माइनस करते हो तो आपने कैलकुलेट किया अब हम बात करते हैं सूपर प्रोफिट की तो सूपर प्रोफिट का लिए आपको नॉर्मल प्रोफिट चाहिए नॉर्मल प्रोफिट होता है एवरेज केपिटल इंप्लोईट इन्टू एनर आर तो चार 27 एक सो सत्याशी का निकाला अपने आठ प प्रोफिट हम निकाला 34 175 सूपर प्रोफिट आता है फिप्टी सेवन हंड्रेड अब 5700 सूपर प्रोफिट अब गुडविल की मेतहड़ आप देखिए गुडविल की पहली मेतड़ नॉमबर ओफ यह चाहिए नमबर फियर्स नंबर ऑफ एट्स में आपको शूपर को एन्यूटी वेल्यू से मल्टिप्लाय करना है और एन्यूटी वेल्यू आपको इस एक्वेशन के अंदर 3.9927 दी हुई है आपको कि अवल उसको सूपर प्रॉफिट से मल्टिप्लाय करना था और आपकी गुडविली हां पर बावीश साथ सो अथावन आ जाती है ठीक है अ हाला कि इसमें क्यूश्टन में आपको यह एन्यूटी वेल्यू दे रखे ए 3.9927 अ शेली हांदा है